हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कैसे आप अपने restaurant cafe के लिए self-SERVICE के अंदर या पिकअप के अंदर कस्टमर्स के लिए आप कैसे KOT या बिल जनरेट कर सकते हैं और कैसे साथ ही साथ में उनका पेमेंट ले सकते हैं TENDER के थ्रू। तो आइए सबसे पहले हमें चलना है बिलिंग POS पर, जो कि अवेलेबल होता है यहाँ पर लेफ्ट साइड में बिलिंग। उसके बाद हम जाते हैं सबसे पहले पिकअप self-SERVICE के अंदर। पिकअप self-SERVICE में आपका कंप्लीट ये POS ओपन हो गया है। यहाँ पर कोई भी टेबल नहीं है क्योंकि ये पिकअप या self-SERVICE का ऑप्शन है। यहाँ पर आपने सीधे जो है कोई भी आइटम्स लिए, जो भी आइटम्स आपको लेने हैं वो सारे आइटम्स आपने यहाँ पर लिए और सीधे फास्ट Generation के लिए आपने क्या किया, यहाँ पर एक टिक किया बिल के अंदर और यहाँ पर जैसे ही आप सेव एंड प्रिंट करते हैं, देखिए यहाँ पर चेक पे ऑप्शन आ रहा है, if check then KOT print. तो यहाँ पर क्या होगा, इस टिक को करने के बाद कि आपका KOT और बिल दोनों इकट्ठा एक ही साथ प्रिंट हो जाएगा, आपको अलग-अलग करने की जरूरत नहीं है। तो ये होता है एक फास्टेस्ट मैनर जिसमें कि KOT और बिल इकट्ठा प्रिंट हो जाता है। अगर आप चाहते हैं कि नहीं पहले मैं KOT प्रिंट करूंगा और बिल थोड़ी देर बाद जनरेट करूंगा, तो आप इसको अनचेक कर सकते हैं और सीधे आप KOT वाला सेव एंड प्रिंट यूज करेंगे, जिससे कि आपका पहले KOT प्रिंट होगा और बाद में आप वापस से उसका बिल जनरेट कर सकते हैं। अब यहाँ पर अभी मैंने जैसे फास्ट के लिए टिक कर दिया है जिसमें KOT और बिल इकट्ठा जनरेट हो जाएगा और मैंने सेव एंड प्रिंट पे क्लिक किया है। तो यहाँ पर आप देखिए सबसे पहले मेरे पास एक KOT आ गया है, KOT प्रिंट हो जाएगा ये बैकएंड में प्रिंटर से और इसके बाद अपने आप ही उसका बिल प्रिंट हो जाएगा। तो ये दोनों चीज़ें इकट्ठा मेरी प्रिंट हो चुकी हैं। मैंने प्रिंट का प्रीव्यू दिया हुआ है सिर्फ आपको यहाँ पर दिखाने के लिए। अ, जब सॉफ्टवेयर का मेन कॉन्फ़िगरेशन आप करते हैं तो वहाँ पर दोनों ऑप्शन आते हैं, आपको प्रिंट का प्रीव्यू चाहिए या साइलेंट प्रिंट चाहिए। तो जनरली 99.99% केसेस में साइलेंट प्रिंट ही प्रेफर किया जाता है क्योंकि प्रीव्यू देखने से कुछ होता नहीं है, ये तो जस्ट एक डेमो का पर्पज है, इसलिए मैंने प्रिंट को ऑन कर रखा है। अब ये मेरा जो KOT और बिल है ये दोनों प्रिंट आउट हो चुके हैं। अब मुझे देखना है कि हाँ मुझे इसका पेमेंट भी लेना था, तो अब मैं क्या करूंगा, यहाँ से एक देखिए लेफ्ट साइड से आपको एक थर्ड बटन दिख रहा है, यहाँ पर रीसेंट ऑर्डर्स दिख रहे हैं। यहाँ से मैं पिकअप के अंदर गया, अभी मेरा लास्ट ये पिकअप बना था 161 नंबर का, इसको देखिए मैंने ओपन किया, cold drink, mineral water, pizza, dosa. इसके बाद मैंने यहाँ पर TENDER पे क्लिक किया। TENDER में देखिए आप टू ट्वेंटी रुपीज़ कैश में डिफ़ॉल्ट आ रहा है। अगर आप कोई और दूसरा पेमेंट मोड सिलेक्ट करना चाहते हैं तो वहाँ पर आप वैल्यू एंटर करके सेव कर सकते हैं। अभी मैं इसको जैसे कैश में सेव कर रहा हूँ, यहाँ से मैंने सेव किया, ये वाला मेरा पूरा जो पिकअप का ऑर्डर था ये कंप्लीट हो चुका है। अब मैं यहाँ से देखूंगा पिकअप के अंदर, तो आप देखिए एक 161 नंबर का जो ऑर्डर आ रहा था वो यहाँ से चला गया क्योंकि वो कंप्लीट हो चुका है। ये जितने भी बाकी येलो में ये ऑर्डर्स आ रहे हैं पिकअप के, मतलब इनका अभी TENDER कंप्लीट नहीं हुआ है। अब एक और ऑप्शन है इससे भी ज़्यादा फास्ट। मैं वापस से पिकअप self-SERVICE पे जाता हूँ, मैं जाता हूँ मैसूर डोसा पे। सपोज यहाँ पर कोई वेरिएंट था इसका, मैंने एक मीडियम वेरिएंट ले लिया है, ठीक है। उसके बाद मैंने ब्लैक फॉरेस्ट एक ले लिया है जिसकी वैल्यू नाइन्टी रुपीज़ है।
अब मैं यहाँ से क्या करूँगा, यहाँ से मैं फिर से इसको टिक करूँगा। उसके बाद देखिए एक ऑप्शन दिया हुआ है KOT bill print and tender in cash. अगर मैं इसको क्लिक करता हूँ तो मुझे TENDER भी दोबारा करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यहाँ से एक ही बटन से मेरा KOT भी बन जाएगा, बिल भी प्रिंट हो जाएगा और TENDER मतलब पेमेंट भी ऑटोमेटिक कैश में सेटल हो जाएगा। मैंने इस पर क्लिक कर दिया है तो यहाँ से ये सारे ऑपरेशंस एक ही बार में कंप्लीट हो चुके हैं। ये कंप्लीट हो गया, रिफ्रेश हो गया। देख रहे होंगे आप कितना फास्ट है। अब जैसे मैं वापस से पिकअप पे जाता हूँ तो आप यहाँ पर देखेंगे पिकअप के अंदर कि ये 157 नंबर पे ही है। कोई भी नया 161 के बाद 162 आना चाहिए था, लेकिन वो यहाँ नहीं आया है क्योंकि वो पेंडिंग है ही नहीं, उसका पेमेंट ऑलरेडी पहले ही हो चुका है। तो आपने देखा कितना फास्ट था एक ही बार में KOT, bill generation and tender लेना पिकअप SELF-SERVICE के केस में। और भी इसमें बहुत सारी ऑप्शंस हैं जो हम इसको यूज़ कर सकते हैं, वो सब मैं आपको नेक्स्ट वीडियोस में और डीपली एक्सप्लोर करवाऊंगा। Thank you for watching this video.